व्यक्ति कई बार इस बात पर बहुत ज़्यादा ध्यान लगाता है कि शांति किस वजह से उसके भीतर की भंग हो रही है और उन कारणों को जानने का प्रयत्न करता है। चारों तरफ के वातावरण में कोलाहल है, ऐसे विचार मन के भीतर प्रवेश कर रहे हैं जिनसे शांति भंग हो रही है। हम झंझलाहट की ओर जा रहे हैं, चिड़चिड़ापन स्वभाव में आ रहा है, क्रोध आकस्मिक तौर पर निकल कर आ रहा है। परंतु एक बार इस बात पर एकाग्रचित्त होकर मंथन किया जाए कि शांति हमें कौन-कौन से कारणों से प्राप्त होती है, वो प्रत्येक व्यक्ति विशेष के लिए भिन्न-भिन्न हो सकते हैं। जब व्यक्ति उन कारणों की तरफ जाता है, उन सारे ही तथ्यों को भीतर शुमार करने वाला होता है, वो एक अलग यात्रा की ओर होता है। डिस्टरबेंस किस वजह से है वो कारण जानना आसान है, परंतु जो ट्रैंक्विल है, जो पीस है, वो किस वजह से प्राप्त हो सकती है, उन कारणों को जानना थोड़ी सी मुश्किल यात्रा है। परंतु जब व्यक्ति दूसरी यात्रा की ओर बढ़ता है, यकीन मानिए चित्त में जितने भी भ्रमित करने वाले स्तर विशेष हैं उनसे वो हटने लगता है। गणनाएं बहुत सारी है जीवन में, ये हासिल करने के लिए उस लोन की व्यवस्था की थी और अब वो थोड़ी सी दुविधा बनी हुई है। उस व्यक्ति विशेष की घर परिवार में मदद की थी, वहाँ से और अधिक दुविधा सामने है, वहाँ से रुपया पैसा आ नहीं रहा है। ये सारे ही शांति भंग करने के कारण है। संतान पक्ष को हम कुछ और बताना चाहते हैं, वो किसी और राह पर है, उससे भी हम अपने भीतर के कोलाहल को जन्म दे रहे हैं। परंतु जैसे ही हम ये जानने वाले होते हैं कि इन सारे कारणों से हटकर किस वजह से हम भीतर की स्थिरता को प्राप्त करते हैं, इन सारी बातों को हटाकर जब हम एकांत में अपने साथ होते हैं तो भीतर की शांति को प्राप्त करने वाले होते हैं। कुछ लोग अकेले ड्राइविंग करने की तरफ जाते हैं और एक स्पीड में जब वो वाहन कई किलोमीटर तक चलाते रहते हैं, वो अपने भीतर की शांति को प्राप्त करने वाले होते हैं। कई किलोमीटर की वॉक कुछ लोगों को भीतर तक एक अलग आरोह अवरोह के साथ में लेकर चलने वाली होती है, वहाँ से वो अपनी शांति को प्राप्त करते हैं। कुछ महानुभाव सुबह सुबह मंदिर जाते हैं और जब ईश वंदन के साथ होते हैं, लगातार मंदिर की घंटियाँ बज रही है, आरती की जो एक तरह से ध्वनि है वो सुनाई दे रही है, लोग पूरी ही आस्था के साथ में आ रहे हैं, मन के भीतर की घृणा उनकी हटी हुई है, जब वो उनको देखता है तो वहाँ की शांति प्राप्त होती है। कुछ लोग श्रीमद् भगवत गीता के अध्ययन की ओर निरंतर जाते हैं, वहाँ से आत्मिक शांति को प्राप्त करने वाले होते हैं।
जब भी हम उन कारणों को अपने भीतर तक जगह देने वाले होते हैं, यकीन मानिए चिर स्थायी शांति जो भीतर आनी चाहिए उसको प्राप्त करने की ओर जाते हैं और फिर जो डिस्टर्बेंसेस के रीज़न हैं वो वैसे ही हटते चले जाते हैं। व्यक्ति उन सारे ही कारणों को इग्नोर करना बहुत आसानी से सीख लेता है, जब मौका आता है तब ही अपनी बात को रखता है। इसी वजह से क्या कारण है शांत चित्त नहीं होने के, उससे ज़्यादा वजह है ढूंढी जाए कि कहाँ से भीतर की शांति जो कि आनंद की अवस्थाओं के साथ में लगातार बैठी रहती है, उस ओर जाने का प्रयत्न किया जाए। बहरहाल इन सारी ही चर्चाओं के बाद हम आपके समक्ष 30 जून 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां वृश्चिक राशि स्थान में सुबह दस बजकर बीस मिनट से प्रवेश कर जाएंगी। विशाखा नक्षत्र, शुक्रवार, आषाढ़ मास, शुक्ल पक्ष, मेष राशि के साथ में dainik rashifal की शुरुआत। अष्टम भावस्थ चंद्रमा है। प्रथमतया नए कामकाज की शुरुआत से व्यापारिक जीवन में बचें। वाणी पर आज नियंत्रण रखकर चलिएगा। सुबह सुबह के अंतराल में जब घर से आप अपने कार्यक्षेत्र की ओर जा रहे हैं तब छोटे से विवाद पूरे ही दिन को डिस्टर्ब कर देते हैं, उसे संभलना ज़रूरी है। स्टॉक मार्केट संबंधी निवेश में जल्दबाजी रखने से बचें। विदेश संबंधी कार्यों में आज आपके लिए शाम के समय के साथ में कुछ सकारात्मकता निकल कर आ सकती है। वकालत संबंधी क्षेत्र के साथ जुड़े हुए महानुभाव आज सकारात्मकता देखने वाले रहेंगे। आप खान-पान संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में हैं तो बहुत बड़ी जो इनोवेशन की अप्रोच को आप लागू करने की तरफ हैं, उससे आज थोड़ा सा रुक कर चला जा सकता है। अभी कहाँ कहाँ और ध्यान देने की ज़रूरत है उस और बढ़ने का प्रयत्न कीजिएगा। मेटल संबंधी कामकाज आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आने वाले होंगे। संतान पक्ष के साथ विचारों में उलझने बढ़ने नहीं पाए, इस बात पर भी आप पूरा पूरा फोकस करके चलिएगा। वहीं क्रिएटिव फील्ड स्पेसिफिक में अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स आपके साथ में रहने वाले होंगे। वहीं हम बढ़ते हैं वृषभ राशि की ओर। सप्तम भावस्थ चंद्रमा, व्यापारिक जीवन में आपकी ऊर्जा देखते ही बनती है। कुछ लोगों का जो सहयोग प्राप्त नहीं हो पा रहा था और कामकाज अटके हुए थे, वहां से आप एक अलग यात्रा को प्राप्त करने वाले होंगे। आत्मविश्वास में वृद्धि के प्रतिमान जब बने हुए हों और आप किसी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हों तो आपकी परफॉर्मेंस देखते ही बनती है। कोई भी तरीके की मीटिंग आज है तो फैक्ट कैरी करें। लोगों की सुनकर खुद को पूरी तरीके से व्यग्र होने से बचाएं। कई बार जो एंग्जाइटी आने लगती है कि ये टारगेट महीने के अंतिम सिरे में अगले पूरे ही महीने के लिए दिए जा रहे हैं, क्या करेंगे, कैसे करेंगे, कुछ और व्यवस्थाओं को तो नहीं देखना है। इन सारी चिंताओं को हटाकर जो प्रेजेंट मोमेंट है उसके साथ में आप चलने की कोशिश कीजिएगा। मिथुन राशि, सर्वप्रथम जो षष्ठ भावस्थ चंद्रमा है, स्वास्थ्य को लेकर आप काफ़ी संभलें, खान पान पर नियंत्रण रखकर चलना, तो वहीं पर आप प्रॉपर बेस के मेडिकेशन को अपने साथ अपना कर चलिएगा। यहाँ खर्चों पर भी आज नियंत्रण स्थापित करने की पूरी पूरी ज़रूरत है। व्यापारिक जीवन में, नौकरी पेशा जीवन में जो महानुभाव लंबे समय से छोटी छोटी बातों में खुद को डिस्टर्बेंसेस के साथ में देख रहे थे, आज उनके लिए भी सॉल्यूशन का जो बेस है वो इतना नज़दीक नहीं है। संघर्ष अपनी स्थितियों को यहाँ प्रतिध्वनित कर कर आगे बढ़ रहे हैं। तो वहीं पर पारिवारिक जन हो या फिर कोई भी मित्र संबंधी स्थितियाँ, हम अपनी चर्चाओं के साथ में कंस्ट्रक्टिव नोट रखने वाले रहें, ये गौर ज़रूर कीजिएगा। वहीं कर्क राशि, पंचम भावस्थ चंद्रमा है, यहाँ सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में आपके लिए वृद्धि है। शेयर मार्केट संबंधी निवेश पॉजिटिव कहे जाएंगे। जो संतान पक्ष के साथ लंबे समय से घर्षण बने हुए थे, अब वो हटते हुए प्रतीत हो रहे हैं। भाग्य का सहयोग यहाँ आपके साथ बहुत गहराई से जुड़ा हुआ है, इसी वजह से व्यापारिक जीवन में बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। यहाँ रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में निवेश अच्छा कहा जाएगा। मन के भीतर भ्रम के जो घेरे बहुत लंबे समय से स्थापित हैं, उनको दूर हटाने के लिए आज एकांत की आवश्यकताएं रहेंगी। हालांकि व्यापारिक जीवन में लाभ यहाँ पर बहुत अच्छे से है, परंतु आकस्मिक खर्च के योगायोग भी सामने बेहद सरलता से निकल कर आ सकते हैं। अपने रूटीन के साथ में जितना फ्लेक्सिबल आप रहते हैं, उतनी पॉजिटिविटी रहने वाली रहेगी। वहीं सिंह राशि, चतुर्थ भावस्थ चंद्रमा है। बेसलेस फियर से पूर्णतया बचकर चलें और इसी के साथ में हृदय संबंधी रोगों से सावधानी बरतें। आप किसी भी मेडिकेशन के प्रोसेस के साथ में चल रहे हैं, कोई यात्रा सामने है, तो ये ध्यान रखा जाए कि उन मेडिसिन्स को कैरी कैसे कर रहे हैं, सबसे पहले वो जांचें। यहाँ जो भाग दौड़ है और साथ ही साथ में मन इतना शांत चित्त नहीं है, ऐसी अवस्थाओं में व्यक्ति व्यग्र होने लगता है और अधिक परेशान होने लगता है। तो ख़ुद को कई बार सिचुएशन से डिटैच करने की ज़रूरत होती है। जो कार्य सामने आ रहे हैं उनको करते हुए चलिए, परिणामों की अपेक्षाओं से दूर हटकर लोग भी क्या कह रहे हैं उससे भी खुद को थोड़ा सा हटाकर आगे की यात्रा को आप तय करते चले जाइएगा। किसी भी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं तो ये याद रखें कि कॉम्प्रोमाइज़ करने में ही भलाई है। लंबे समय से आप एक्टिव नहीं थे, अब वो पोजीशन सामने निकल कर आई है, तो वहाँ से आपके लिए उम्मीदें कहीं न कहीं समझौतों के साथ में ही प्रतिध्वनित होते हुए नजर आती हैं। कन्या राशि, तृतीय भावस्थ चंद्रमा की वजह से नौकरी पेशा जीवन में आज आप ऑफिस पॉलिटिक्स से दूर रहिएगा। भाग्य का सहयोग एक अलग तारतम्य के साथ में आपको यहाँ प्राप्त होता चला जा रहा है। वहीं गृहस्थ पक्ष के साथ में जो विवाद लंबे समय से बने हुए थे, अब वो भी हटते हुए आपको यहाँ पर प्रतीत होंगे। हालांकि एक महत्वपूर्ण बात है कि बिजनेस पार्टनरशिप में कई बार व्यक्ति को अलग-अलग होने का निर्णय लेना होता है। वहाँ पर जितना स्लगिश बेस आप अपनाकर चलेंगे उतनी स्वयं के लिए बेहतरी को जन्म देने वाले होंगे। माता एवं पिता के साथ संबंधों को संभालना आपके लिए काफ़ी हद तक महत्वपूर्ण कहा जाएगा। छोटी-छोटी बातों के साथ में जो दुविधाएं आती है उससे हटकर जरूर चलें। तुला राशि, द्वितीय भावस्थ चंद्रमा की वजह से यहाँ आपके लिए धनागमन में वृद्धि है, तो वहीं पर जो कार्य लंबे समय से अटके हुए थे वहां पुनः आप अब तीव्रता देखने वाले होंगे। भाग्य का जब सहयोग हो और व्यक्ति व्यापारिक जीवन में बड़े निर्णय के साहस की ओर जाने की तत्परता दिखाए तो और अधिक बेहतरी निकल कर आती है। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस बनाकर रखिएगा। गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, कई बार जो रुकावटों और बाधाओं के घेरे व्यक्ति विशेष को घेर कर रखते हैं उनसे हटकर इस यात्रा को तय करने का प्रयत्न कीजिएगा। हालांकि IT field के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए आज संकेत बेहद शानदार हैं। आप मैनेजमेंट की किसी भी इम्पॉर्टेंट डेजिग्नेशन के साथ में जुड़े हुए हैं तो ये याद रखने का प्रयत्न करें, आपके द्वारा जो निर्णय लिए जा रहे हैं वो लोगों के साथ में चर्चाओं के भीतर ज़रूर आने वाले रहें। वृश्चिक राशि, यहाँ चंद्रमा वृश्चिक राशि स्थान में ही है। सुबह के अंतराल के बाद में इनकी परिवर्तनशीलता सामने होगी। वहाँ से आपके भीतर का जो विश्वास है वो पुनः जागृत होता चला जाएगा। किसी कामकाज को लेकर अनमने तौर पर आप थे, कैसे बढ़ेंगे, क्या करेंगे, उन सबसे हटकर आगे चलने का प्रयत्न करें। गृहस्थ पक्ष के साथ में जुड़ाव बहुत अच्छे से नज़र आता है, तो वहीं पर जो इच्छा शक्ति है उसका अभाव दूर दूर तक भी भीतर उपस्थित नहीं है। अपनी क्षमताओं पर पूरे तरीके से विश्वास करके आगे बढ़ने का प्रयास कीजिएगा। ये भी याद रखें कि जो संशय लंबे समय से बने हुए थे आज वो हटते चले जा रहे हैं। जॉब में किसी भी चेंज का इंडिकेशन आता है तो उसको अपनाकर चलना भी आपके लिए सर्वथा सार्थक प्रवृद्धि कही जाएगी। धनुराशि, द्वादश भावस्थ चंद्रमा की वजह से यहाँ आप आज कुछ हद तक मन के भीतर नकारात्मकता के घेरे देख सकते हैं। ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपको और अधिक दुविधाओं के भीतर डालने वाले होते हैं। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में एक अलग पॉजिटिविटी के साथ में आप चलने वाले होंगे। गृहस्थ पक्ष के साथ में संवाद कौशल बहुत अच्छे से आप बनाकर रखिएगा। आध्यात्मिक चिंतन में यहाँ वृद्धि है, इसी वजह से दूरदर्शिता भरे निर्णय की तरफ आप खुद को इनिशिएटिव में लेकर चलने वाले हो सकते हैं। जो भ्रम लंबे समय से मन के भीतर अवस्थित थे तथा व्यक्तिगत जीवन को अव्यवस्थित कर रहे थे, उनसे भी आप काफ़ी हद तक खुद को अब संभालने वाले होंगे। शत्रु पक्ष आज छोटी-छोटी बातों के साथ में आप पर हावी हो सकता है। वहीं मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में यदि आपका जुड़ाव है, लग रहा है कि पुनः शिक्षा की ओर जाना है, तो संकेत को पहचानना, उस तरफ क्या व्यवस्थाएं होंगी और कैसे आगे बढ़ेंगे, ये एक प्रक्रिया अपनाकर आप जरूर चलिएगा। वहीं मकर राशि, एकादश भावस्थ चंद्रमा है। क्षमताओं पर पूरे तरीके से विश्वास करके चलने वाले रहें। आत्मविश्वास में वृद्धि के प्रतिमान स्थापित रहने वाले होंगे। गृहस्थ पक्ष के साथ में पूरा पूरा जुड़ाव आप यहाँ अपने लिए संकलित करके चलिएगा और वहीं पर कोई भी महत्वपूर्ण सलाह करियर को लेकर घर परिवार की ओर से मिल रही है तो ये बात बिल्कुल नहीं सोचें कि वो क्या जानते हैं हमारे कामकाज के बारे में। जितना ही जानते हैं, जितना हमसे सुना है, इससे हटकर आप उनकी जो अनुभव की थाती है उसको पूरे तरीके से जगह दें। यहाँ जो आप किसी भी निवेश की प्रक्रिया की ओर जाना चाहते हैं वो आपके लिए सकारात्मक भी है और लंबे समय के लिए पॉजिटिविटी को एस्टेब्लिश भी करने वाली होगी। इस दिन की विशेष बात यह है कि जो चिंताएं लंबे समय से साथ थी, आज वो एक क्षण में हटती हुई प्रतीत होंगी। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, दशम भावस्थ चंद्रमा। व्यापारिक जीवन में आज जो आपकी ड्राइविंग फोर्स है वो सामने आए हुए कामकाज हैं, उन्हीं के साथ में आपका मान सम्मान यहाँ बढ़ता चला जाएगा। जो भूमि संबंधित कामकाज तथा कमीशन संबंधी कामकाज में आप अपने हस्तक्षेप को बढ़ाना चाहते हैं तो वहाँ पर भी पॉजिटिविटी के मेजर्स को अपने साथ में देखने वाले होंगे। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी यहाँ मौजूद नहीं है। तो वहीं ये भी गौर करें कि जो आप आज एकांत में कुछ समय बिताते हैं वो आपको पॉजिटिव करने वाला होगा। पिता के साथ किसी भी कामकाज में छोटी-छोटी बातों में उलझने से बचिएगा। रूटीन आज आपका बहुत स्ट्रक्चर्ड है, उसका बेनिफिट मिलता चला जाएगा। जो जो टास्क खुद के लिए सोची थी उनकी पूर्ति के पूरे ही माध्यम आप यहाँ निक्षेपित करके चलने वाले रहेंगे। मीन राशि, व्यापार में बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। नौकरी पेशा जीवन में जो संशय और जो तनाव हावी थे, यहाँ महीने के अंतिम सिरे में वो हटते हुए प्रतीत होंगे। और वहीं पर आज दोपहर के समय अंतराल में आलस्य संबंधी स्थितियों से बचें। अपने निवेश को पुनः एक बार समझने का प्रयत्न ज़रूर करें। जहां कलीग्स ऑफिस पॉलिटिक्स में उलझे हुए हैं या व्यर्थ की चर्चाएं हैं, हम वहां खुद के साथ किस तरह से कंस्ट्रक्टिव हो सकते हैं और डिटैचमेंट कैसे लेकर आ सकते हैं, ये योजना बनाकर चलिएगा। वीकेंड के साथ में अब किस तरह से खुद को टास्क देनी है, सिर्फ आलस्य में समय नहीं बीत जाए, घर परिवार के कुछ कार्यों में समय नहीं बीत जाए, इसके अलावा भी बहुत कुछ किया जा सकता है।
इस एक प्रवृत्ति को अपने मन के भीतर आप जगह ज़रूर दीजिएगा। पारिवारिक जनों को यहाँ जब भी सहयोग की आवश्यकता हो तो आप वो व्यक्ति विशेष रहें जो सबसे पहले पहुँचने वाले हों, उसी में मन के भीतर की संतुष्टि के भाव भी निहितार्थ रहने वाले रहेंगे। तो ये था 30 JUNE 2023 महीने के अंतिम दिवस का dainik rashifal. हम इसी तरह आप तक पहुंचने का निरंतर प्रयत्न करते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं आभार।